हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इंडियन जीके के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो mainly previous HPU B.Ed entrance 2019 के एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनको आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे ताकि यहाँ से अगर कोई क्वेश्चन डिराइव होता है तो आपको एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि जो इंडियन जीके के आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे वे पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पंद्रह जो होते हैं वो एचपी जीके के होते हैं, पंद्रह इंडियन जीके के होते हैं। इसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, सिविक्स, आपको इकोनॉमिक्स, सभी जो जनरल, जनरल अवेयरनेस है इंडिया, इंडियन जीके के रिलेटेड, वे पंद्रह क्वेश्चन जो है वो उससे पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, अगर आप HPU और SPU B.Ed entrance की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो, वहां पर आपको सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, इसमें बोला गया कि satellite launching station is located at. तो सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन जो है वे कहाँ पर स्थित है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का, वे आपका option number, option number A जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। श्री हरिकोटा जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन जो है वे आंध्र प्रदेश के श्री हरिकोटा में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इस केंद्र में भारतीय प्रक्षेपण यान के ठोस ईंधन रॉकेट के विभिन्न चरणों का पृथ्वी पर परीक्षण तथा प्रणादेक का प्रसंस्करण होता है। इसका उद्देश्य है किसका, जो श्री हरिकोटा है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो है वे आपका श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित है और ये सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन जो है वो श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश में ही स्थित है। अब यहाँ से क्वेश्चन आपसे एक और क्वेश्चन पूछ सकते हैं, चंद्रयान तीन जो था, चंद्रयान तीन जो था वो लॉन्च हुआ था, कहाँ से हुआ था? चंद्रयान तीन जो लॉन्च हुआ था वे भी आपका श्री हरिकोटा से ही लॉन्च हुआ था, Satish Dhawan space research centre से ही लॉन्च हुआ था, ये भी आपने याद रखना है। ये और चंद्रयान थ्री, थ्री को जो लॉन्च किया था वे इसरो ने किया था, कहाँ से किया था? वे श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश से ही किया था, ये भी आपने याद रखना है। वहाँ से आपको एग्जाम में पूछ सकते हैं कि चंद्रयान तीन जो था वो कहाँ से लॉन्च किया गया था। ऑप्शन में इसरो भी होगा, इसरो के मुख्यालय से लॉन्च किया गया, तो अपने कन्फ्यूज़ नहीं होना है। वो लॉन्च जो था वो इसरो ने किया था और किया कहाँ से था, वे श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश से चंद्रयान थ्री जो था वो वहाँ से लॉन्च किया था, ये आपने याद रखना है।
बात कर लेते हैं इसरो के बारे में। इसरो के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो ISRO Indian Space Research Organisation की शुरुआत जो थी वे उन्नीस सौ बासठ में प्रसिद्ध अंतरिक्ष वैज्ञानिक डॉक्टर विक्रम साराभाई की अध्यक्षता में गठित भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति के गठन के साथ हुई थी। और इसरो की जो स्थापना थी वे कब हुई थी? वे उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। कब हुई थी? 1969 को इसरो की स्थापना हुई थी। और इसरो का जो मुख्यालय है, हेडक्वार्टर जो है वे कहाँ पर है? तो इसरो का जो हेडक्वार्टर है वे आपका बेंगलोर में है। किस स्टेट में है? कर्नाटक स्टेट में है, ये भी आपने याद रखना है। और विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो है वो आपका तिरुवनंतपुरम में है, ये भी आपने याद रखना है। और राष्ट्रीय दूर संवेदी एजेंसी जो है एन आर एस ए जो है वो भी हैदराबाद में है। भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला पी आर एल जो है वो आपकी अहमदाबाद में है। और, और सतीश धवन स्पेस सेंटर जो है वो आपका श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अगले प्रश्न में बोला गया है कि how many times the word secular appears in our constitution. तो सेक्युलर, सेक्युलर शब्द जो है वो कितनी बार हमारे संविधान में आता है, ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। सेकुलर शब्द जो है वो हमारे संविधान में दो बार आता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और एक बात आपने यहाँ से एक और ध्यान देनी है, तो भारतीय संविधान बनाने का जो विचार था, भारतीय संविधान बनाने का जो विचार था वे एम एन रॉय ने दिया था। ये आपने याद रखना है। भारतीय संविधान बनाने का जो विचार था वे एम एन रॉय ने दिया था। जबकि भारतीय संविधान का जो जनक है, भारतीय संविधान का जो जनक है वो डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर को कहा जाता है। ये आपने याद रखना है। ये दो अलग अलग क्वेश्चन है। भारतीय संविधान का जो जनक है वे बी आर अंबेडकर जी को कहा जाता है और भारतीय संविधान बनाने का जो विचार था वे एम एन रॉय ने दिया था। और बी आर अंबेडकर का पूरा नाम भी आपने याद रखना है। इनका जो पूरा नाम था भी भीमराव रामजी अंबेडकर था। ये आपने याद रखना है। बी आर अंबेडकर का पूरा नाम क्या था? भीमराव रामजी अंबेडकर था। ये आपने याद रखना है। तो सेक्युलर शब्द जो है वो कितनी बार हमारे संविधान में आता है? हमारे संविधान में दो बार आता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और संविधान की प्रस्तावना को संविधान की कुंजी भी कहा जाता है, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि इसमें बोला गया ornithology is the study of, तो ऑर्निथोलॉजी जो है वो स्टडी है, किसकी स्टडी है? तो ये पक्षियों का अध्ययन है। स्टडी ऑफ बर्ड्स जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। Ornithology is the study of birds, option number B जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
उसी तरह न्यूरोलॉजी है वो स्टडी ऑफ नर्व सिस्टम है, ये भी आपने याद रखना है। और एंथोलॉजी जो है वो आपका पुष्पों का अध्ययन है, फूलों का अध्ययन से संबंधित है। और इकोलॉजी जो है वो वनस्पति तथा प्राणियों के पर्यावरण से संबंधित है, ये भी आपने याद रखना है। और सेरिकल्चर जो है वह रेशम के कीड़ों के पालन और उनसे रेशम उत्पादन का अध्ययन से रिलेटेड है। और ओडोंटोग्राफी जो है वो दांतों का अध्ययन जो है, स्टडी ऑफ टीथ जो है वो ओंटो ओडोंटोग्राफी कहा जाता है उसे। और होलोग्राफी जो है वो त्रिविमीय चित्र से के अध्ययन से संबंधित है, ये भी आपने नोट कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, रंगास्वामी कप जो है किससे संबंधित है? तो रंगास्वामी कप का जो संबंध है वे किससे है? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का जो राइट आंसर है वे आपका ऑप्शन नंबर सी है, फुटबॉल जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। रंगास्वामी कप का जो संबंध है वे आपका किससे है? वे आपका फुटबॉल से है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब बात करते हैं अन्य खेलों के बारे में, उनसे संबंधित कप्स के बारे में। जैसे बात करते हैं टेबल टेनिस के बारे में, तो टेबल टेनिस के बारे में आपको पता होगा यूथांट कप जो है वे आपका टेबल टेनिस का कप है। पद्मावती कप जो है वो भी आपका टेबल टेनिस से संबंधित है। और बारना ब्लैक कप जो है वे भी आपका टेबल टेनिस से ही संबंधित है। फुटबॉल की बात करते हैं, फुटबॉल से और कौन-कौन से हैं संबंधित है? तो फुटबॉल से जैसे फीफा विश्व कप होगा, हो गया, यूरो कप हो गया, कोपा अमेरिका कप हो गया, यूरोपियन चैम्पियन हो गया, संतोष ट्रॉफी हो गया, डुरंड कप हो गया, रोवर्स कप हो गया, सुब्रतो कप हो गया। ये जो कप्स और ट्रॉफियाँ हैं ये आपकी फुटबॉल से संबंधित है। बात करते हैं क्रिकेट से रिलेटेड, तो क्रिकेट से रिलेटेड जो महत्वपूर्ण ट्रॉफियाँ और कप्स हैं, जैसे विश्व कप हो गया, टी ट्वेंटी विश्व कप हो गया, आईसीसी ट्रॉफी होगी, Ranji trophy, Duleep trophy, Deodhar trophy, Vijay Hazare trophy, Irani trophy, Ashes होगी जो कि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच खेली जाती है। रणजी ट्रॉफी भी आपने याद रखना है। तो ये जो है वो आपकी क्रिकेट से संबंधित है। अब उसके बाद बात करते हैं हम हॉकी के बारे में। तो हॉकी से संबंधित जो ट्रॉफियाँ हैं जैसे, तो सॉरी फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, रंगास्वामी कप का जो संबंध है वे आपका हॉकी से है। किससे है? हॉकी से है। मैंने आपने आपको गलती से मैंने फुटबॉल बता दिया, तो ये आपने याद रखना है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। रंगास्वामी कप जो है ये आपका संबंधित है किसके साथ? हॉकी के साथ। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। हॉकी से और कौन-कौन से संबंधित है, जैसे विटन कप हो गया, ध्यानचंद ट्रॉफी होगी, आगा खां कप हो गया, अजलान शाह कप हो गया, लाल बहादुर शास्त्री कप हो गया, महाराणा रणजीत सिंह गोल्ड कप हो गया। ये जो है वो आपकी हॉकी से रिलेटेड हैं। तो आपसे मैं माफ़ी चाहता हूँ, रंगास्वामी कप जो है वे आपका संबंधित है किससे? हॉकी से। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। भारतीय संविधान को माना जाता है, the Indian constitution is regarded as. तो भारतीय संविधान को माना जाता है, क्या माना जाता है? संघीय रूप और एकात्मक भावना में, federal in the in form and unitary in spirit जो है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को माना जाता है। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब थोड़ी बात हम भारतीय संविधान के बारे में भी कर लेते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट की पॉइंट है जो आपको याद रखने हैं। जैसे भारतीय संविधान बनाने का विचार किसने दिया था? एम एन रॉय ने दिया था। भारतीय संविधान का जो जनक है वे डॉक्टर भीमराव भीमराव अंबेडकर जी को कहा जाता है। भारतीय संविधान बनाने में कुल कितना समय लगा था? तो भारतीय संविधान बनाने के लिए दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन का समय लगा था, ये भी आपने याद रखना है। और ड्राफ्टिंग कमेटी के जो चेयरमैन थे वे कौन थे? तो ड्राफ्टिंग कमेटी के जो चेयरमैन थे वे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ही थे, ये भी आपने याद रखना है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। और उन्नीस सौ सैंतालीस में कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत भारत के संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया गया था। संविधान सभा का जो प्रथम अधिवेशन था, अधिवेशन जो था वो 9 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में प्रारंभ हुआ और डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को सर्वसम्मति से अस्थायी अध्यक्ष जो था वो चुना गया था। और 11 दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को सभा का जो था वो स्थायी अध्यक्ष जो था वो चुना गया था। तो अस्थायी अध्यक्ष जो था वो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया था, जबकि स्थायी अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। जब संविधान बना था उस समय तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे संविधान में, बाईस भाग थे और आठ अनुसूचियाँ थी। संविधान सभा की अंतिम बैठक जो थी वो 24 जनवरी 1950 को हुई। इसी दिन संविधान सभा द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति जो था वो चुना गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। The chairman of the Rajya Sabha is the, तो राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है वे कौन होता है? ये क्वेश्चन जो है वो हमने कई बार प्रीवियस वीडियोस में भी डिस्कस किया था। तो संविधान राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है वे कौन होता है? वे उपराष्ट्रपति होता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो आपका चेयरमैन होता है किसका? राज्यसभा का। बात करते हैं राज्यसभा के बारे में। तो संविधान के अनुच्छेद 80 के अनुसार राज्यसभा के जो सदस्यों की जो अधिकतम संख्या है वे दो सौ पचास, दो सौ पचास जो है वो हो सकती है, परंतु वर्तमान में ये 245 है। बारह सदस्य जो हैं, बारह सदस्य जो हैं वो प्रेसिडेंट जो है, राष्ट्रपति जो है वो नॉमिनेट करता है राज्यसभा के लिए। सदस्यों की योग्यताएँ की बात याद रखनी है, भारत का नागरिक होना चाहिए और राज्यसभा सदस्य बनने के लिए तीस वर्ष की आयु जो है, ये तीस वर्ष की आयु जो है वो मिनिमम एज है, ये आपने याद रखना है।
और राज्यसभा जो है एक स्थायी सदन है, वे कभी भी भंग नहीं होता है और एक तिहाई सदस्य जो है वो हर दो वर्ष बाद इसके अवकाश ग्रहण कर लेते हैं और इनके स्थान पर नए सदस्यों का चुनाव हो जाता है। इस प्रकार राज्यसभा के प्रत्येक सदस्य का जो कार्यकाल होता है वे छः वर्षों का होता है। तो ये आपने याद रखना है, राज्यसभा सदस्य के सदस्य का जो कार्यकाल होता है वे कितने वर्षों का होता है, वे छः वर्षों का होता है। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्षों का होता है। विधानसभा का के सदस्यों का कार्यकाल जो होता है वो भी पाँच वर्ष का होता है। विधान परिषद की बात करते हैं, विधान परिषद के सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वह छः वर्ष का होता है। तो राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है, भारत का उपराष्ट्रपति जो होता है वह राज्यसभा का पदेन सभापति होता है तथा राज्यसभा अपने में से किसी एक सदस्य को उपसभापति निर्वाचित करती है। सभापति की अनुपस्थिति में उपसभापति सभापति के कर्तव्यों का पालन करता है। और राज्यसभा के जो प्रथम उपसभापति थे वे Shri S S V Krishnamurthy Rao थे। राज्यसभा का पहली बार गठन तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया था और इसकी पहली बैठक जो थी वो तेरह मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। गुरु गोपी कृष्ण भारतीय नृत्य के किस रूप के लिए, किस रूप के लिए लोकप्रिय हैं? Guru Gopi Krishna is popular for which form of Indian dance. तो गुरु गोपी कृष्ण भारत, भारतीय नृत्य के किस रूप के लिए लोकप्रिय हैं? क्वेश्चन नंबर बाईस का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कथक जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। कथक जो है गुरु गोपी कृष्ण जो थे वे भारतीय नृत्य के कथक के कथक रूप के लिए काफ़ी लोकप्रिय हैं। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। उसी तरह कुचिपुड़ी जो है, कुचिपुड़ी कहाँ का लोक नृत्य है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो कुचिपुड़ी जो है वो आपका आंध्र प्रदेश का है। कहाँ का है? ये आंध्र प्रदेश का है, ये भी आपने याद रखना है। तमाशा जो है, तमाशा जो लोक नृत्य है वे आपका महाराष्ट्र का है, ये भी आपने याद रखना है। उसके बाद कुछ बात कर लेते हैं प्रमुख लोक नृत्यों के बारे में। जैसे इम्पोर्टेंट जो है भरतनाट्यम जो है वो आपका तमिलनाडु का है। कथक जो है वो नॉर्थ इंडिया का है, उत्तर भारत का है। कथकली जो है वो आपका केरल का है। मोहिनीअट्टम भी केरल का है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है। बिहू जो है असम का है। भांगड़ा और गिद्धा पंजाब का है। घूमर और कठपुतली जो है वे आपका राजस्थान से है। गरबा और डांडिया गुजरात का है। तमाशा जो है वो महाराष्ट्र का है। और कथक के कथक के जो प्रमुख नृत्यक हैं वो कौन से हैं? जैसे बिरजू महाराज हो गया, बिंदादीन महाराज हो गया, कालकादीन महाराज, अच्छन महाराज, गोपी कृष्ण जो भी हमने बात की, सितारा देवी, रोशन कुमार, रोशन कुमारी, वंदना सेन, उमा शर्मा, केशव कोट कोठारी, काजल शर्मा आदि जो हैं ये कथक के काफ़ी लोकप्रिय जो हैं वो नृत्यक हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In which field is V C Roy award given? तो किस क्षेत्र में वी सी रॉय अवार्ड जो है वो दिया जाता है? क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का जो राइट आंसर है अभी आपका ऑप्शन नंबर सी है, चिकित्सा जो है, मेडिसिन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। वी सी रॉय जो अवार्ड है वे दिया जाता है किस क्षेत्र में? वे चिकित्सा के क्षेत्र में दिया जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। वीसी रॉय अवार्ड के बारे में बात कर लेते हैं। वीसी रॉय अवार्ड जो है उन्नीस सौ छियासठ में स्थापित, इसकी स्थापना हुई थी इस पुरस्कार की, वीसी रॉय पुरस्कार की। ये पुरस्कार भारतीय चिकित्सा परिषद द्वारा चिकित्सा और संबंधित समाज सेवा के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाता है। उसी तरह चिकित्सा के क्षेत्र में और कौन सा दिया अवार्ड दिया जाता है? धन्वंतरी पुरस्कार जो है वो भी आपका उन्नीस सौ इकहत्तर में स्थापित हुआ था और ये पुरस्कार धन्वंतरी फाउंडेशन द्वारा चिकित्सा के क्षेत्र में आजीवन सेवा हेतु प्रदान किया जाता है। ये आपने नोट कर लेना है। उसके बाद विक्रम साराभाई जो है ये ये जो पुरस्कार है अभी इसरो द्वारा अंतरिक्ष अनुसंधान के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान हेतु प्रदान किया जाता है। दादा साहेब फाल्के जो है वे फिल्मों में भारतीय सिनेमा के विकास के लिए दिया जाता है। ठीक है, ये आपने याद रखना है। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो है उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित ये पुरस्कार भारतीय औद्योगिक और वैज्ञानिक अनुसंधान परिषद सी एस I R द्वारा साइंस एंड टेक्नोलॉजी विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। ये आपने नोट कर लेना है। अगले प्रश्न में चलते हैं। Who appoints the chief election commissioner of India? तो भारत के प्रमुख मुख्य चुनाव आयुक्त की जो नियुक्ति है वे कौन करता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का जो राइट आंसर है वे आपका ऑप्शन नंबर ए है। भारत का जो राष्ट्रपति होता है वे मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में बोला गया कि what is the full form of P M B J P? तो पी एम बी जे पी की जो फुल फॉर्म है वे क्या है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा अभी आपका प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस पे चलते हैं। निम्न में से कौन सी रबी की फसल है? तो which of the following is a rabi crop? तो आपने बताना है कि इनमें से रबी की फसल कौन सी है। क्वेश्चन जो है यहाँ फसलों से भी जो है वो क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि रबी की फसलें कौन सी होती हैं, खरीफ की फसलें कौन सी होती हैं। यहाँ से क्वेश्चन जो है वो हर बार जो है वो एग्ज़ाम में पूछा जाता है।
तो बात करते हैं रबी की फसलों के बारे में। तो रबी की फसलें कौन सी होती हैं, ये भी आपने याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। रबी की फसलें जो होती हैं, ये जो फसलें होती हैं वे अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं। अक्टूबर नवंबर के महीने में ये बोई जाती हैं और मार्च अप्रैल में काटी जाती हैं। जैसे गेहूं, चना, मटर, सरसों जो हैं वो आपकी रबी की फसलें हैं। खरीफ की फसलें कौन सी होती हैं? खरीफ की फसलें जो होती हैं वे ये जो फसलें होती हैं ये जून जुलाई के महीने में बोई जाती हैं और नवंबर दिसंबर में काट ली जाती हैं। जैसे धान, गन्ना, तिलहन, ज्वार, बाजरा, मक्का जो है वो आपकी खरीफ की फसलें हैं। तो जायद फसलें कौन सी होती हैं? जायद फसलें जो होती हैं ये मई जून में बोई जाती हैं और जुलाई अगस्त में काटी जाती हैं। जैसे राई, ज्वार हो गया, मक्का हो गया, ठीक है। नकदी फसलें जो होती हैं वे कौन सी होती हैं? ये वे फसल होती हैं जो व्यापार के उद्देश्य से किसानों द्वारा उगाई जाती हैं, जैसे कपास, गन्ना, तंबाकू, जूट, ये जो होती हैं वो नकदी फसलें हैं। तो रबी की फसलें पूछी हैं तो रबी की फसलें मैंने आपको बता दिया कि रबी की फसलें जो होती हैं ये अक्टूबर नवंबर महीने में बोई जाती हैं, मार्च अप्रैल में काटी जाती हैं, ठीक है। नवंबर अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं, मार्च अप्रैल में काटी जाती हैं। तो जैसे गेहूं, चना, मटर, सरसों। तो आपने इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा भी आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सरसों जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। उसके बाद बात करते हैं was the first Indian to receive Nobel prize. तो नोबेल पुरस्कार पाने वाले जो पहले भारतीय थे वे कौन थे? क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो नोबेल पुरस्कार पाने वाले जो पहले भारतीय थे वे रविंद्रनाथ टैगोर थे। ऑप्शन नंबर सी डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। 1913 में इन्हें साहित्य के क्षेत्र में गीतांजलि के लिए जो था वो नोबेल पुरस्कार मिला था 1913 में। और आपने एक बात और याद रखनी है, ये नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय के साथ साथ ये पहले एशियाई भी थे, ठीक है। एशिया के भी पहले व्यक्ति थे और भारत के भी पहले व्यक्ति थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार जो था वो मिला था 1913 में मिला था। किसके लिए? साहित्य के लिए, लिटरेचर के लिए, गीतांजलि के लिए उन्हें ये सम्मान जो था वो मिला था। नोबेल प्राइज़ जो है वो सिक्स फील्ड में दिया जाता है, ये भी आपने याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 28 पे चलते हैं। भारत की सबसे बड़ी ताज़े पानी की जो झील है वे कौन सी है? Name the largest fresh water lake in India. तो भारत की सबसे बड़ी ताज़े पानी की जो झील है वे कौन सी है? क्वेश्चन नंबर 28 जो है काफ़ी बार, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपने बताना है इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 28 का वे आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, वुलर झील जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। उसके बाद बात करते हैं वुलर झील के बारे में। तो वुलर जो आपकी झील है, वुलर झील जो है वो आपकी जम्मू कश्मीर में है, ये आपने याद रखना है। डल लेक जो है वो भी जम्मू कश्मीर में है। वुलर झील जो है वो ताज़े पानी की बड़ी, ताज़े सबसे बड़ी है, ताज़े पानी की झील है। उसी तरह चिल्का लेक जो है, चिल्का लेक जो है वो आपकी उड़ीसा में है, ये आपने याद रखना है। कहाँ पे है ये? उड़ीसा में है। उसके बाद बात करते हैं डल झील जो है वो भी आपकी जम्मू कश्मीर में है, ये भी आपने नोट कर लेना है।
नैनीताल झील होगी, भीमताल झील होगी, ये आपकी उत्तराखंड में है। लोनार लेक जो है, लोनार झील जो है वो आपकी महाराष्ट्र में है। लोकटक झील जो है वो आपकी मणिपुर में है। लोकटक झील को लाइफ लाइन ऑफ मणिपुर जो है वो कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे चलते हैं। संगाई महोत्सव जो है वो मनाया जाता है। The Sangai festival is celebrated in. तो संगाई उत्सव जो है, महोत्सव जो है वो मनाया जाता है किस राज्य में मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मणिपुर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। उसी उसी तरह हॉर्नबिल जो फेस्टिवल है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कई बार। हॉर्नबिल जो फेस्टिवल है वे आपका नागालैंड में मनाया जाता है, ये आपने नोट कर लेना है। कहाँ मनाया जाता है? नागालैंड में ये मनाया जाता है। इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है, इसमें बोला गया कि निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी विटामिन सी की कमी से संबंधित है? तो which of the following diseases is associated with vitamin C deficiency. तो विटामिन सी की कमी से जो कौन सा रोग होता है? तो स्कर्वी होता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन, बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। उसी तरह विटामिन बी की कमी से कौन सा होता है? विटामिन बी की कमी से वेरी वेरी होता है। विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस यानी कि नाइट ब्लाइंडनेस बीमारी होती है, ठीक है। विटामिन डी की कमी से रिकेटिस, विटामिन के की कमी से क्लोटिंग ऑफ ब्लड, ये आपने याद रखना है। तो विटामिन सी की कमी से जो रोग होता है वो स्कर्वी होता है। विटामिन सी जो है वो इसके सोर्सेस कौन से हैं? तो जितने भी खट्टी चीज़ें होंगी, खट्टे फल होंगे, उन विटामिन खट्टी चीज़ों में जो है हमेशा आपकी विटामिन सी ही होगी। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने इंडियन जीके के previous year HPU B.Ed entrance 2019 का जो एग्ज़ाम था उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनको हमने थोड़ा डिटेल में डिस्कस किया, ताकि यहाँ से कोई क्वेश्चन अगर डिराइव होता है तो आपको एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स अगर आप HPU और SPU B.Ed entrance की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहाँ पर आपको सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी, चाहे नेशनल कमीशन एंड कमेटीज़ हो, टीचिंग एप्टीट्यूड एंड एटीट्यूड हो, एच पी जी के हो, इंडियन जी के हो, इंडियन जी के हो, हिंदी, इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग, सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको वहाँ देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें और नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो थैंक यू फ्रेंड्स।